इसोजनों, राजा और राणी हाथ में आरा लिये खड़े हैं लेकिन हाथ किसी का भी नहीं चल रहा क्योंकि अपनी इकलोती संतान को काठना बहुत ही बड़ी बात होती है कहते हैं कि वक्त के अनुसार इनसान को सब कुछ करना पड़ता है लेकिन वक्त ही ऐसा आजाए तो इनसान को करना ही पड़ता है राजा और राणी वचनों में बंदे वए और किस प्रकार से अपने बेटे के उपर आरा चलाते वहां के वहां का हाल कभी ने वर्णन करया एक एक शब्द कांटे बरगे लिख दिये और किये लिख्या है सुनीगा इस वागनी के मातन से फिरे आराश रपे तेक लिया चलाओ वे राचा राणी इरमा पर तबी राजाने इसी ठेक दर्म की तानी आराश रपे तेक लिया चलाओ वे राचा राणी इरमा पर तबी राचाने इसी ठेक दर्म की तानी आराश रपे तेक लिया चलाओ वे राचा राणी कि आरा सिर्पे टेक लिया चलावे राजा राणी और महापरता पी राजा नई शिटेक दरम की ताणी प्रेमी सोजनों किस प्रकार से वच्णों में बग्या हुए राजा और राणी किस प्रकार से अपने बेटे को चीर रहे हैं नम्बर एक में बताया है किस परकार से वो राणी सोचती है बगवान मैंने आज तक ऐसे से बोजन बढाये लेकिन आज तक ऐसा कभी बोजन नी बनाया और किस वो चलना गी राणी एरा दरम समझ के दिल ना हल्या जान रहे जाहरी में राज्या राणी राज्या राणी पोनुवा के पोन्या फिकर जी गरी में पहला भोजन आज बढाया मन इशाजन की परी में जानूंगी हेरे जानूंगी मेरे पूत न होया कई करिके बैट सबर में जानूंगी मेरे उतना होया गई करिके बैट सबर में जैसी वे जैसी वे रटन लागगी एरे जैसी वे जैसी वे रटन लागगी ना निकड़े मुह तैवाणी आरा सर पैं देख लिया चला मेरा जराणी आरा सर पैं देख लिया चला मेरा जराणी आरा सर पैं देख लिया चला मेरा जरा जराणी केहते हैं प्रेमी स जाज्नों उष इश्वर की मरiberal की खीलाब गNow्त तक न इलता है वेसे राजा और राणी 60 के वक्त नोर को यौट को बढ़र । यौट नूर बना देता है जक्त म। चोटा ही नासूर बना देता अरे कौन चाहता है कि मैं मुसीबतों से गुजरू लेकिन वक्त ही वो चीज है जो इनसान को मजबूर बना देता है प्रेमी शुजनों मजबूर राजा और राणी बगवान के बारे में सोचते हैं कि बगवान की ऐसा लीला है ऐसी लिला है जो आज हमें ये कारिये करना पड़ रहा है और राणी के सोचन लागी एरे उस इश्वर की परमगत दें कोन्या टलती रे एक मात पिता की मात पिता की सची आत्मा लिये बेटा तु भी देख तोन्य वड़ा ते तोन्य उझिरे लिया सुत पे आरा टेख बोलता एरे बोलता कोई सुन र्या कोना रहा सहर खड़ा हुया देख पल मैं चाहे जो हर कर दे पल मैं चाहे जो हर कर दे तेरा किसन गती पिछाणी आरा सर पे टेख लिया चला मेरा चलाणी आरा सर पे टेख लिया चला मेरा चलाणी आरा सर पे लिया चलाणी प्रेमी सेजनों श्री किष्ण और अर्जुन जो अपने आपको बहुत बड़ा बाना बली समझते थे वो भी कापने लग जाते हैं जब यह आल देखा कि माध पिता अपने इकलोती संतान को खुद अपने आतों से चीर रहे हैं ये जब आल देखा अर्जुन कापने लग और कापता कापता अर्जुन किर्षन का इर्द किर्द गुमन लाग्या और के लिख्यावा आखाल कभी ने अरे किरिशन के संग अर्जुन भीजे दरता डरता आवे कदे नियु नैसी एर्द किर्द आफिर्द आवे बड़ा बगती हो बड़ा बगती हो खरता करता आवे आदा दड़ तक चीर दिया बाकी चीरता चीरता आवे इस दुनिया में इश बगत की तेरे इस दुनिया में इश बगत की आज होंगी अबर कहानी आरा सर पैर एक लिया चला मेरा चलाणी आरा सर पैर एक लिया चला मेरा चलाणी आरा सर दुनिया चलाणी प्रेमी सेजनों जी ये हाल हो रहा था ये काम किया जा रहा था आश्मान में काली गटाए छा जाती हैं और किस परकार से राजा और राणी अपने बेटे को चीर के दोफाड बढ़ा देते हैं और कवी ने अंती मात में इस रागनी का निचोड करते वी इस किछ से का पूरा निचोड कर दिया और पंडी तुमांगे रामजे ने की लिग दिया वला एरे आज दरम की कटा तना भी अपने बेटे की दुनिया के मा इरे दुनिया के मा पात जणा दी अपने बेटे की रचीर के ने एरे फाड के दाए तो फाड बढ़ा दी अपने बेटे की रे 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 मास की बोटी मास की बोटी अलग अलग गिना दी अपने बेटे की मास्नी बोटी, हलगाल विक्राजी, अपना में टेटी वांगे राम धरम पैड़ गया सिरी मांगे राम धरम पैड़ गया विरमांगे राम धरम पैड़ गया आज बात सोच ली शानी आरा सर पैंट एक लिया चलावेरा जराड़ी सोन टैक कैसे चानी